नमस्कार सस्रीकाल हेलो फ्रेंड्स सिंप्लिफाई यूर लाइफ में आपका स्वागत है पहली वीडियो में हम बात कर रहे थे कि कैसे लीस्ट इन्वेस्टमेंट में हम कैसे अपने घर में ग्रीन एरिया क्रेट कर सकते हैं और आज मैंने आपको मॉस्टिक को मनी प्लांट के लिए कैसे यूज करते हैं यह दिखा रही हूं मैं भी यह पहली बारी कर रही हूं हाँ जैसे हम जानते हैं कि मनी प्लांट में एरियल रूट्स होती हैं तो यह जो एरियल रूट्स है जैसे यह है तो यह जो इनका काम क्या है यह वाटर और मिनरल्स जो है प्लांट को देती हैं और प्लांट को हैल्दी रखती है और इससे जो लीज हैं वो भी ब्रॉड हो जा तो मेरे पास तीन पॉट्स में दो पॉट्स यह थी एक और सिरमेक का पॉट था जिसमें मनी प्लांड लगा हुआ था और उनकी जो ब्रांचिस थी ना वह भी थोड़ी लोंग हो रही थी लटक रही थी निचे तो इसलिए मैंने इसको रीपॉट करने की करने का सोचा और मॉ यह चोटे पेबल स्टोंस की डाली और उसके बाद जो है मैंने जो संट गार्डन सॉइल और वर्मी कमपोस्ट जो इकोल अमाउंट में मैंने एक जगह उसकी स्वाल को बनाया और फिर वो लेयर डाली और मॉस्टी को खडा किया और इसके बाद मैंने यह तीन प्लांट्स मैंने साथ में और मनी प्लांट जो है एक माइस्चर लविंग प्लांट है इसलिए आप इसको स्प्रे करते रहें वाटर सप्रे करें और बस नीचे थोड़ा देखें कि यह वाटर सप्रेंग से यह बहुत खुश रहता है और टॉप स्वाइल को चेक करके ही वाटरिंग करें अबर वाटरिंग से इसकी रूट्स डखे हो जाती है ऐसा पॉट लें जिसमें से जो पानी है वो बहार निकलता लए जिसका होल अच्छा हो नीचे से स्वाइल अच्छी हो तो इसको लगाने के बाद जो है और इसको करने के बाद मैंने हैबिटेट का पॉद रक्षक लिक दोनों चोटे पॉट्स में सो तीन पॉट्स के अंदर से मेरे फिर तीन पॉट ही बन गए जो एक जो है यह मॉस्टिक के उपर बना है तो कोशिश करें कि आप अपने प्लांट की केर खुद ही करें और खुशी को अनभव करें क्योंकि जैसे ही हम कोई काम करते हैं और अप अपने आपको शाबाशी देते हैं तो हमारे एक हैपी हार्मोन बढ़ते हैं तो होप आपको यह वीडियो बहुत पसंद आया होगा आपके लिए यूसफुल होगा तो लाइक कमेंट करके जरूर बताईएगा थेंक यू फ्रेंट्स थेंक यू